लेटेस्ट वीडियो अधे आपडेट से लही साधे चैनल नो कार लो सब्सक्राइब एस दिनाल दा बेल आइकाउं दा बटन भी दबा देओ आगे तो आनों आपडेट मिलते रहें लोगों को लग रही है इसी के साथ डॉक्टर ने कहा कि अगर हमें इन बीमारियों से अपना बचाव करना है तो अपने आसपास गंदा पानी जम्मा होने से रोकना होगा मच्छरदानी का उपयोग जरूर करें ताकि बच्चों को भी इन बीमारियों से बचाया जा सके कोई कठ्था नहीं होने देना चाहिए और ड्राइफ फुरूट ले रहा है या का सब्सक्राइब जदी डेंगू हो जाए तो उसके लिए टेस्ट के बाद जदी निकलता हो तो उसमें पपिता के पत्ते का रस पीने से के भी फल्खाने से पर पिड़ दी होता है और ये जो देंगू बीमारी हूँ, इससे कौनकों से में बीमारी लगती है डेंगू से जो मच्छर है डेंगू हे इनसे क्या क्या बीमारी इसको बराबर जांच कराते रहना चाहिए नहीं खाना चाहिए और उसका जो डाइबिटीज का कीट के हिसाब से जो डुटीन होता है वो रिगलर उस दंग से लेना चाहिए जाएब बराबर आण सुगर टेस्ट कराते रहना चाहिए और डोक्टर साब एक बात और बते हैं अगर माली कोई इंसां शुरु से दूबला पतला है ठीक है उसको अपने सेर्थ बनाने के लिए किया कैमें करना चाहिए उसको स्वास्त पर ध्यान देना चाहिए प्रैक्टिस एकसर शाहिए जो ग और सभी डाइट लेनों चाहिए, मेडिसीन से ज्यादा जादा जाएट से होता है और डॉक्टर साब एक लास्ट में स्वालोर पूछूँगा जो ही अपना सेवसदन है इस जी अपना क्लेनिक है कोई कि आपने इसमें बुलुगोस गारा भी चड़ाते कुछ होस्पिटर गारा भी है कि ने दवा हुआ देते हैं बुलुगोस गारा में लगाते है ठीक है और एक और लास्ट में पूछूँगा आप कि अब ठंड आ रही है ठंड की बीमारी से बचने के लिए क्या करना है? जोपने के बारे में बता रहे थे कि ठंड से जो बिमारी होती है उससे बजने के लिए क्या क्या करना चाहिए गार्म चीज फनों चाहिए ठंड से बचने के लिए कपड़े का इपरियोक्त झाल झाल